नमस्कार दोस्तों, मैं हूं RanaPratapRoy, आपका दोस्त। दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पर, जिसका नाम है health and beauty tips by Rana Pratap Roy, यानी कि मैं। दोस्तों मेरे आ, मेडिकल शॉप पर मैं दोस्तों केमिस्ट भी हूँ और डॉक्टर भी हूँ। तो मेरा आ, जो केमिस्ट शॉप है उसमें लोग आते हैं और वो कहते हैं गैस की गोली दे दीजिए। तो उनको पता नहीं होता गैस की गोली कौन सी है, गैस का कैप्सूल कौन सा है, कौन सा पाँच रुपये का है, कौन सा दस रुपये का है। तो उनको सिर्फ ये होता है कि दस रुपये वाला दो कैप्सूल दे दीजिए गैस का, या पाँच रुपये वाला दो कैप्सूल दे दीजिए। हमारे क्षेत्र में सबसे ज़्यादा पाँच रुपये में दो गैस का कैप्सूल चलता है, वो है ओमी ट्वेंटी कैप्सूल, जिसमें है ओमिप्राजोल I P twenty M G. दोस्तों ये एक ऐसा कैप्सूल है जिसको सभी जानते हैं और इस पे भरोसा करते हैं और ये बहुत जल्दी गैस पे असर करता है। इसका जो फार्मूला है वो है omeprazole gastro resistant I P twenty M G capsule. दोस्तों ये एक प्रकार का आ, गैस निवारक कैप्सूल है। जब आपको एसिलॉक या कोई भी रेनिटिडिन टैबलेट आप लेते हो उससे फ़ायदा नहीं हो रहा है, आप उसके बाद तीन सौ एम जी का लेते हैं एसिलॉक या जिनटैक का, डेढ़ सौ एम जी से आप तीन सौ एम जी पे चले जाते हैं, तीन सौ एम जी भी फ़ायदा नहीं कर रहा है, अधिक गैस बन रहा है, तो उस समय आपको ओमिप्राजोल की ज़रूरत पड़ती है। ओमिप्राजोल एक बहुत अच्छा कैप्सूल है और इसको लेने के बाद में गैस एसिडिटी बनने से जो पेट में दर्द होता है, जलन उबकाई होने लगती है, जी मिचलाता है, घबराहट होता है, तो उस कंडीशन में आपको ओमिप्राजोल लेने से बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। इससे 10 मिनट के अंदर आपको एकदम से आराम मिल जाता है। इसको ताज़े पानी के साथ में लेना चाहिए दोस्तों, इसको खाली पेट लेना बेहतर होता है। लेकिन अगर कभी आपको गैस ज़्यादा बन रहा है तो आप आ, किसी भी समय इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। आजकल मैं देखता हूँ कि डॉक्टर्स कोई भी दवाई दे रहा है, चाहे वो आ, बुखार की दवाई हो या आ, किसी चोट की वजह से हो या किसी वजह से दर्द की दवाई दे रहे हो या और किसी आ, काम के लिए दे रहे हो दवाई, तो उसके साथ साथ ओमिप्राजोल ज़रूर देते हैं। बोलते हैं खाने से पहले इसको ले लीजिए और खाना खाने के बाद में फिर आप बाकी दवाइयों को लीजिए, सुबह शाम दोनों टाइम लीजिए। तो दोस्तों मैं बताना चाहूँगा कि इसका जो सही डोज है वो है सुबह को खाली पेट एक बार लेना, दोनों बार भी लिया जा सकता है ज़रूरत पे, लेकिन लगातार इसको लेने से मुंह सूख सकता है, उबकाई आ सकती है, गैस अधिक बन सकता है और मुंह बार बार सूखेगा, उबकाई आएगी, चक्कर आ सकता है और घबराहट भी होता है इससे, और भी सिर में दर्द भी होता है, कई सारी परेशानियां उत्पन्न हो जाती है इससे, इसका ज़्यादा लेने से। कई डॉक्टर तो मैं देखता हूँ जो छोटे मोटे डॉक्टर है वो तीन खुराक दवाई दे रहे थे, तीनों तीनों खुराक में ओमिप्राजोल दे रहे हैं, जो कि गलत है, सही डोज नहीं है। इसका सिर्फ ज़रूरत पड़ने पर ही दो टाइम लिया जा सकता है इसको, वरना एक ही टाइम लेना सही होता है। ज़्यादा प्रयोग करने से गैस सही होने के बजाय और जो हमारा जो भी खाना पीना खाते हैं, जो भोज्य पदार्थ हम लेते हैं, उसमें से गैस हमारा और निकाल के हम ऊपर आ, आने लगता है और उससे हमें अनावश्यक सीने में जलन होता है, उबकाई आती है और और भी कई सारी परेशानियां उत्पन्न हो जाती हैं। तो दोस्तों ये कैप्सूल गैस, अपच, एसिडिटी, अल्सर आदि में बहुत फ़ायदा करता है। ये अल्सर में भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। जब अल्सर की कंडीशन में लगातार गैस बना रहता है, जलन बना रहता है, तो उस समय इसको कुछ दिन लगातार लेने से गैस का बनना बिल्कुल ही रुक जाता है और जो अल्सर से होने वाले जो घाव है वो भी धीरे-धीरे सही होने में, सही परहेज करने से सही हो जाता है। इसके साथ-साथ और भी जो कोई भी दवाई आपको चाहिए तो आपको जैसे अल्सर हुआ है तो कोई भी और एंटीबायोटिक या कुछ लेने की आवश्यकता है तो आप डॉक्टर से सलाह करके ही लीजिए, बिना डॉक्टर की सलाह से आप कोई भी दवाई नहीं ले सकते। तो दोस्तों आ, मैं समझता हूँ कि ओमिप्राजोल कैप्सूल के बारे में जो इंडिया का सबसे ज़्यादा चलने वाला कैप्सूल है ओमी ओमी ट्वेंटी एम जी, और जो जिसका निर्माता है एल्केम। एल्केम एक बहुत ही बड़ा कंपनी है, इंडिया का सबसे बड़ा सबसे ज़्यादा चलने वाला कंपनी है एल्केम, और इस पे सभी भरोसा करते हैं। और चूँकि ओमिप्राजोल ओमी ट्वेंटी हंड्रेड एक एथिकल प्रोडक्ट है, इसको किसी भी मेडिकल स्टोर से आसानी से प्राप्त किया जा सकता है, बिना डॉक्टर की पर्ची के भी ये मिल जाता है। तो लेकिन इसका सावधानी पूर्वक इस्तेमाल करना है, इसका अधिक अधिक प्रयोग नहीं करें। गैस अगर नहीं बन रहा है तो ओमिप्राजोल कैप्सूल का इस्तेमाल नहीं करें। कोई भी दवाई आप ले रहे हैं छोटी मोटी, तो उसके साथ में ओमिप्राजोल ना लेके आप और कोई दूसरा छोटा मोटा फेमोटिडिन या फिर रेनिटिडिन का इस्तेमाल कर सकते हैं। ओमिप्राजोल जब उससे काम नहीं हो रहा है तभी ओमिप्राजोल का या ओमी का इस्तेमाल करें। तो आ, मैं समझता हूँ कि मेरी ये जानकारी आपको हेल्पफुल लगी है। अगर ज़रा से भी हेल्पफुल अगर ज़रा सा भी हेल्पफुल लगा है आपको तो हमारे वीडियो को प्लीज़ लाइक कर देना और दोस्तों में शेयर कर देना।
और अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को subscribe कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना और प्लीज़ ऑल पे प्रेस करना ताकि इस प्रकार का वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों इसी कामना के साथ कि आप सभी स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद, जय भारत।